प्रकृति सिखाती है बहुत कुछ, हमारी आखों के सामने बहुत कुछ हो रहा है, हमारी आखों के सामने बहुत कुछ घटित हो रहा है, हम अन्भिग्ये हैं, हम को समझ ही नहीं आ रहा कि प्रकृति रोज सिखा रही है कि जलना तो पड़ेगा, और देखो कहानी इसकी, ये Bird Kingdom का राजा है Eagle प्रकृति रोज सिखाती है कि if you want to become Eagle तो आपको जलना पढ़ेगा 70 साल औस तन उमर होती है 70 साल Eagle का उमर होता है लेकिन इसकी कहानी का टुस्ट क्या है और वो यह है कि 40 साल जब यह हो जाता है तो इसकी जो चोंच है यह bend हो जाती है आगे से soft हो जाती है शिकार नहीं कर पाता है वेन इस रीच 40 इसकी चोंच bend हो जाती है soft हो जाती है शिकार कर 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 शिकार नहीं कर पाता है इसकी जो पंक हैं जिससे उरता है वो इतने भारी हो जाते हैं कि वो छाती से चिपक जाते है इतने भारी हो जाते हैं कि छाती से चिपक जाते हैं इसको उड़ने में तकलीफ होती है इसके जो पैर है जिससे जप्टा मारता है वो नाकुन टेड़े हो जाते हैं करकर के करकर के करकर के चलिस साल है अब इसके पा तो चोंच से उसको मार नहीं सकता आप इसके पास चौइस है चालिस साल में किया वो मर जाए लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा प्रकृति सिखाती है कि एगल ऐसा नहीं करता चालिस साल की उमर में एगल अपने एरिया के सबसे उन्ची चोटी पर चला जाता है और जो चोंच है उसको सामने वाले पत्थर पर मारना चालू करता है जब चोंच पत्थर पर मारी जाती है तो पीड़ा होती होगी और वो पीड़ा सहता है मार मार के पत्थर पर मार मार के खुन निकलता है लहुलुहान हो जाता है दर से मर रहा होता है लेकिन मारता रहता है मारता रहता है और चोच को तोड़ देता है इसलिए तोड़ता है कि प्रकृति नहीं देगी लेकिन वो जो तोड़ने का प्रोसेस है वो पीड़ा दायक है सेम कहानी है जो पैर के नाकून रहते हैं, उसको रगड़ता है, शिला के उपर, रगड़ रगड़ के तोड़ देता है उसको, कितना बेनफुल रहता होगा यार, लेकिन हर एगल की जिंदगी में ऐसा दिन आता है, चालिस साल, जैसे ही चोंच निकलती है, कहानी यहां खतम नहीं होती, फिर वो उस चोंच से अपने परों को तोड़ता है, अपने जिसम से अपनी ही पर उखाड़ता है, क्योंकि वो पर, उसके उड़ने के लायक नहीं रहे, भैंकर बिला होती होगी, भैंकर, लेकिन इस प्रॉसेस से हर ईगल गुजरता है अपमे जिंदगी में सर, और चालिस